आपके पास vivo x100 है, x100 pro है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप fingerprint lock set kaise kar सकते हैं अपने फ़ोन में। और अगर आपका वर्क नहीं कर रहा है या फिर चेंज करना है, फुल सेटिंग आपको बताने वाली हूँ, तो इसके लिए सेटिंग पे जाना है। इस टाइप से ऑप्शन आएगा, स्क्रॉल कर लेंगे, आपको यहाँ पे सिक्योरिटी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ये रहा, क्लिक कर लेंगे। सिक्योरिटी पे जाने के बाद यहाँ पे आपको fingerprint के ऑप्शन पे जाना है और अपने फ़ोन पे जो भी आपने लॉक सेट किया हुआ है वो एंटर कर देंगे। इसके बाद स्टार्ट एंड एलिमेंट पे क्लिक कर लेंगे। fingerprint यहाँ पे आप स्कैन कर लेंगे, ऐसे करके स्कैन कर लेंगे चारों तरफ से, डन पे क्लिक कर देंगे। fingerprint आपका लग चुका है, ठीक है। और इसको हमेशा ऑन रखेंगे तभी आपका fingerprint वर्क करेगा। और प्राइवेसी ऐप लॉक वगैरह के लिए ऑन करना है तो यहाँ से आप ऑन कर सकते हैं इसको, और यहाँ से एनिमेशन स्टाइल चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अप्लाई कर देंगे और इसको भी आप ऑन रखेंगे। इसके बाद बैक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आइकन का स्टाइल आ जाता है, आइकन का स्टाइल भी यहाँ से मैं अप्लाई कर दूँगी, ये वाला। इसके बाद यहाँ पे शो ऑफ स्क्रीन के ऑप्शन पे ऑन रखना है आपको, ताकि जब स्क्रीन ऑफ रहे तब भी आपका fingerprint आइकन शो करे, ठीक है। इसके बाद fingerprint 1, fingerprint 2 ऐसे करके fingerprint लगी होगी। अगर डिलीट करना है तो यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन है, इसको क्लिक कर लेंगे। दूसरे fingerprint यहाँ से ऐड कर सकते हैं, यहाँ से वेरीफाई कर सकते हैं अपनी fingerprint. और इसके बाद यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, बैक कर लेना है। तो ये आपकी ऑफ स्क्रीन है तब भी देख सकते हैं आइकन शो कर रहा है, आप इसको ऐसे करके अनलॉक कर लेंगे। तो इस टाइप से आप यहाँ पे fingerprint सेट कर सकते हैं। अब रिमूव करना है तो रिमूव करने के लिए मैंने आपको बता दिया है, सिक्योरिटी पे जाना है, fingerprint पे जाना है और यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन है, डिलीट कर देंगे, येस रिमूव, तो ये डिलीट हो गया है। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।